नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे हिंदी ज्ञान बोध चैनल में। दोस्तों, हम previous year question paper Hindi paper two December 2000 first shift में जो प्रश्न पत्र पूछा गया था उन प्रश्नों को कर रहे थे विद डिटेल। तो इस वीडियो क्लास से पहले हमने दो वीडियो क्लास कर ली है, जिसमें 25-25 करके मैंने 50 प्रश्न कराए हैं। तो आज के वीडियो में हम 25 प्रश्न करेंगे इक्यावन से 75। तो पहली बार हमारे इस वीडियो को जो देख रहे हैं, वीडियो को लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए आगे भी इसी तरह की सीरीज़ करने के लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की। तो आज हम इक्यावन से पचहत्तर यानी आज भी पच्चीस प्रश्न करेंगे। तो सामने है प्रश्न आपके। सतपुड़ा के जंगल कविता में जंगल के संबंध में कौन से विशेषण प्रयुक्त हुए हैं? इसमें से पांच दिए हैं, लेकिन आपने कोई तीन छांटना है, तो जो जो सही है इसमें। तो तीन तो मैंने यहाँ पे, तीन तो यहाँ पे लगे हुए हैं, आगे के लगे हुए हैं यहाँ पे, उनको भी आप देख लीजिए। तो जो सही उत्तर हो जाएगा वो है ऑप्शन डी, जिसमें बी, डी और ई आएगा। बी नदी में डूबे हुए से, और डी घिनौने घने, और कंप से कनकने। आगे जो है उगते अनमने, कष्ट से ये सने, अजगर से भरे, गीत से परे, लताओं के बने। तो ये सारे इनके विशेषण हैं जो जंगल के संबंध में प्रयुक्त हुए हैं। अगला जो प्रश्न यहाँ पे बनता है, प्रिय प्रवास किन छंदों में रचित है? तो इसमें ऑप्शन दे रखे हैं, जो आपने सही उत्तर चूज करके बताना है। तो किन छंदों में प्रिय प्रवास रचा गया है? तो वो है आ, आ, बी, जिसमें बी, सी और ई आएगा। द्रुत विलंबित, शार्दुल विक्रीडित और ई आएगा मंदक्रांता। तो इसमें जो सही उत्तर हो जाएगा आगे आ, ये तीन यहाँ पे लगा दिए हैं और इनको यहाँ पे डिटेल में जो बताया है, जैसे कि द्रुत द्रुत विलंबित में इस वर्णिक वर्णिक समृत छंद के प्रत्येक चरण में नगण, भगण, भगण, रगण के कुल बारह वर्ण होते हैं। शार्दुल विक्रीडित इस छंद में चार चरण हैं, प्रत्येक चरण में उन्नीस वर्ण होते हैं। अब बारह वर्णों के बाद तथा चरणांत में यति होती है। गणों का क्रम इस प्रकार है: मगण, शगण, शगण, तगण, तगण, गुरु। तो ये आप ध्यान में रखिएगा। और देखिए किस तरह के एग्जाम में प्रश्न पूछे हैं। मंदक्रांता इस वर्णिक समवृत छंद के प्रत्येक चरण में भगण, भगण, नगण, तगण और दो गुरु के क्रम से सत्रह वर्ण होते हैं तथा सात, सा, दस सात वर्ण में यति होती है। उसके बाद अगला जो प्रश्न बनता है आपका, भ्रमर गीत पदों में गोपियां उद्धव को इन वचनों से संबोधित करती है। किन वचनों से संबोधित करती है वो यहाँ पे लगाया हुआ है, तो वो आपने छांटना है। तो इसमें जो सही उत्तर हो जाएगा ए सी डी, ए सी और डी, जिसमें आ जाएगा किन वचनों से संबोधित करती है? जोग सिखावत पांडे, मधुकर मधुमतवारे, घोष बड़ो व्यापारी, ये तीन वचनों से संबोधित करती है। यहाँ पे लगाया हुआ देख लीजिएगा। उसके बाद है मैला आंचल की स्त्रियां पात्र कौन सी हैं, स्त्री पात्र वो आपने छांट के बताना है। तो इसमें जो स्त्री पात्र है वो यहाँ पे लगा दिया है, जिसमें फुलिया, आभा रानी, मंगला देवी, कमला, लक्ष्मी, ममता, सिलिया और राम आ, रामी पारिया। अगला जो प्रश्न है, तमस उपन्यास के पात्र कौन से हैं? तो देखिए पात्र से संबंधित बहुत प्रश्न पूछे जाते हैं, तो आपसे जितना संभव हो सके आपने जितनी भी गतिविधियां हैं उनकी पात्र आपको ध्यान में रखने, उनको रटना है। तमस उपन्यास के पात्र यहाँ पे लगा रखे हैं, जिसमें से जो सही उत्तर हो जाएगा वो यहाँ पे लगाए हैं। बाकी अन्य जो तमस के जो पात्र हैं, जिसमें हरनाम सिंह, हयात बख्श, देवदत्त, नत्थु, बख्शी जी, अजीज, मास्टर रामदास मेहता, अजीत सिंह, देसराज शंकर, कश्मीरी लाल, जनरल रिचर्ड, हकीम जी, सरदार जी, मौलादाद, लक्ष्मी नारायण। तो ये सारे तत्सम उपन्यास के पात्र हैं, इनको ध्यान में रखिएगा। अगला जो मानस का हंस उपन्यास की रचना में अमृतलाल नागर ने निम्न पुस्तकों से सहयोग लिया। किन पुस्तकों से सहयोग लिया था मानस का हंस उपन्यास की रचना करने के लिए राम अमृतलाल नागर ने? तो ये लिया था ऑप्शन डी, जिसमें A D E, A D E, जिसमें तुलसी काव्य मीमांसा, काशी का इतिहास, अकबर, ये तीन पुस्तक हैं जिनसे मानस का हंस उपन्यास लिखने के लिए सहयोग लिया था इन पुस्तकों से। और मानस का हंस में नागर जी ने गोविंद गोविंद जी गोस्वामी तुलसीदास जी के जीवन चरित्र का चित्रण किया है। गोस्वामी तुलसीदास के जीवन चरित्र का चित्रण किया है मानस का हंस में नागर जी ने। उसके बाद आगे आएगा तीसरी कसम कहानी के पात्र कौन कौन से हैं, तो ये पात्र आ जाएंगे आपके, एक है आ, लगा दिए हैं यहाँ ऑप्शन में, आप देख लीजिए तीसरी कसम उपन्यास के पात्र। अब यहाँ पे भी देखिए पात्र से संबंधित प्रश्न पूछा है, जिसमें ए बी डी आएगा, लाल मोहर, लाल मोहर, पट, पलटदास, ए बी डी पलटदास, और उसके बाद यहाँ पे धुन्नी राम। तो तुलसी राम, तुल, सॉरी तुलसी नहीं है, तीसरी कसम कहानी के पात्र लाल मोहर, पलटदास, धुन्नी राम है। इसके मुख्य पात्रों में गाड़ीवान, हीरामन और कंपनी की औरत हीराबाई हैं। तीसरी कसम कहानी प्रेमा उन्मुख कहानी है। यह निश्चल प्रेम कथा कहीं भी मर्यादा अतिक्रमण करती हुई नहीं दिखती। ना तो इसमें प्रेम को लेकर बड़े बड़े दावे किए गए हैं, ना ही लंबी चौड़ी कस्में खाई गई हैं। फणीश्वरनाथ रेणु की प्रसिद्ध जो कहानी है मारे गए गुलकाम गुल मारे गए गुलफाम, जो कि तीसरी कसम, आदिम रात्रि की महक, लाल पान की बेगम, पंच लाइट ठेस, संवादिया। उसके बाद अगला जो प्रश्न बनता है, गैंग्रीन कहानी के संबंध में सही विचार चुनना है आपने, जिसमें सही उत्तर हो जाएगा इसका बी, जिसमें B C D, B C E, B C E, D नहीं आएगा, बी सी ई, जिसमें गैंग्रीन कहानी में अगे को निम्न मध्यवर्गीय जीवन की विशेषताओं को चित्रित करने में सफलता मिली है। इस कहानी में अगे ने दाम्पत्य जीवन की सारहीनता और एक रसता को चित्रित किया है। गैंग्रीन के रोगियों के अक्सर पैर काटे जाने की सूचना जीवन की त्रासदी को अभिव्यक्त करती है। ये कहाँ पहुंच गया? हाँ, नीचे आगे आएगा। गैंग्रीन कहानी का मूल वर्ण विषय एक युवती जो कि मालती के यांत्रिक व्यवहारिक वैवाहिक जीवन के माध्यम से नारी जीवन और उसके सीमित घरेलू वातावरण में बीतते उबाऊ जीवन की कथा है। यह एक विवाहित स्त्री के अभाव में घुटते हुए व्यक्तित्व की त्रासदी का चित्रण है। कहानी के पात्र हैं मालती, महेश्वर, टीटी कथाकार। आगे की प्रमुख कहानियां जो हैं विपतगा जो कि 1937 की है, परंपरा 1940 की है, कोठरी की बात 1945 की है, शरणार्थी 1948 की है, जयदोल 1951 की है। उसके बाद जो अगला प्रश्न यहाँ पे बनता है, आषाढ़ का एक दिन नाटक में मलिका के कथन का, मलिका जो है उसके कथन कौन कौन से हैं वो आपने बताना है। जिसमें जो मलिका के कथन है वो है B C E, B C E. कोई भूमि ऐसी नहीं जिसके अंतर में कोमलता ना हो, एक ये है। उसके बाद अगला है, आज तक का जीवन किसी तरह बीता ही है, आगे का भी बीत जाएगा। बी सी और ई, ये प्रीतियां मैंने उज्जैनी से आगे वाले व्यवसायियों से प्राप्त की हैं, जो कि बी सी ई आएगा। उसके बाद अगला जो यहाँ पे लाइनें बनती हैं, आषाढ़ का एक दिन का प्रकाशन उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में हुआ है। इसके रचनाकार मोहन राकेश है। आषाढ़ का एक दिन एक विखंडित नाटक है। प्रथम खंड में युवक कालिदास उज्जैन नामक नगर क्षेत्र में शांतिपूर्वक जीवन गुजार रहा है और अपनी कला विकसित कर रहा है। मल्लिका के साथ प्रेम संबंध भी है। द्वितीय खंड में पता लगा है कि कालिदास की उज्जैनी में धाक जम चुकी है, धाक जम चुकी है और हर और उसकी विख्याति फैली हुई है। तृतीय अंग में कालिदास ने सब कुछ त्याग दिया है। तो ये तीन खंड है जिसमें आपको पूरा का पूरा यहाँ पे सार देखने को मिल जाएगा। उसके बाद अगला है भारत दूरदर्शन नाटक के संबंध में निम्नलिखित कथनों का भी विचार करना है। तो निम्नलिखित कथन कौन कौन से हैं नाटक भारत भारत दूरदर्शन नाटक के संबंध में आ, सही कथन को आपने चिन्हित करना है। तो इसमें जो सही आ जाएगा वो यहाँ पे लगा दिया था ऑप्शन सी, ए सी और ई, ए सी ई, ए सी ई। इस नाटक में भारत दुर्देव और उसकी सेना के माध्यम से भारत दुर्दशा के चित्र प्रस्तुत किए हैं। उसके बाद भारत दुर्दशा नाटक भारतेंदु के व्यथित हृदय की अभिव्यक्ति है। उसके बाद इस नाटक में भारतेंदु के देशभक्त और समाज सुधारक के रूप के दर्शन होते हैं। तो ये ए सी तीन आएंगे। भारत दुर्दशा जो कि 1880 की है, भारतेंदु हरिश्चंद्र का प्रमुख नाटक है। इस नाटक में तत्कालीन परिप्रेक्ष्य में अंग्रेजों की आलोचना की गई है। इस नाटक में भारत दुर्देव और उसकी सेना के माध्यम से भारत दुर्दशा का चित्रित चित्र प्रस्तुत हुआ है। भारत दुर्दशा नाटक भारतेंदु के व्यथित हृदय की अभिव्यक्ति है, ये भी आएगा। इस नाटक में भारतेंदु के देशभक्त और समाज सुधारक के रूप के दर्शन है। उसके बाद आगे आएगा भारतेंदु हरिश्चंद्र के मौलिक और अनुवादित नाटक में कुल जो संख्या है वो है सत्रह। इसके जो प्रमुख नाटक है वेद की हिंसा हिंसी न भवती, विशेष विस्बोधम, प्रेम जोगनी, चंद्रावली, भारत दुर्दशा, नीलदेवी, अंधेर नगरी, सती प्रताप, ये सारे इनके नाटक है मौलिक। उसके बाद सॉरी मौलिक नहीं है, प्रमुख नाटक है। उसके बाद अध्यापक पूर्ण सिंह की निम्न कथनों पर विचार करनी है, जिसमें सही उत्तर आ जाएगा A B C, A B C पहले के तीन आएंगे, जिसमें अध्यापक पूर्ण सिंह से संबंधित जो निम्न कथन है वो है हिंदी, पंजाबी और अंग्रेजी में लिखने वाले पूर्ण सिंह ने अंग्रेजी में सर्वाधिक लिखा है। पूर्ण सिंह ने स्वामी रामतीर्थ की जीवनी 1924 में लिखी थी। पूर्ण सिंह ने पारंपरिक भारतीय उदात्त जीवन मूल्यों को अनु आनुधिक सॉरी जीवन मूल्यों को आधुनिक पाश्चात्य दर्शन एवं विज्ञान के आलोक में नया रूप देकर प्रस्तुत करना चाहते हैं। ये तीन आ जाएगा ए बी सी, जिसमें इसका यहाँ पे लगा दिया है।
अध्यापक पूर्ण सिंह हिंदी के ऐसे निबंधकार हैं जिन्होंने मात्र छह निबंध लिखकर हिंदी निबंध साहित्य में अपना महत्वपूर्ण स्थान बना लिया है। इनके जो निबंध हैं, सच्ची वीरता, आचरण की सभ्यता, मजदूरी और प्रेम, अमेरिका का मस्त योगी वाल्ट हिटमैन, कन्यादान, पवित्रता। अब अध्यापक पूर्ण सिंह ने हिंदी, पंजाबी, अंग्रेजी भाषाओं में लिखा है। इन्होंने सर्वाधिक अंग्रेजी भाषा में लिखा है। इन्होंने सर स्वामी रामतीर्थ की जीवनी 1924 में लिखी है। पूर्ण सिंह पारंपरिक भारतीय उदात्त जीवन मूल्यों को सॉरी आधुनिक पाश्चात्य दर्शन एवं विज्ञान के आलोक में नया रूप देकर प्रस्तुत करना चाहते थे। पूर्ण सिंह ने अंग्रेजी भाषा में 50 से अधिक संख्या में लेख लिखे हैं। उसके बाद अगला जो यहाँ पे आ जाएगा, शिव शंभू के चिट्ठे, सॉरी क्या हो रहा है यहाँ पे, शिव शंभू के चिट्ठे से संबंधित निम्न कथनों पर विचार कीजिए, जो यहाँ पे लगा दिए हैं शिव शंभू के चिट्ठे से संबंधित कथन। इसको जो सही उत्तर चुन के यहाँ पे मैं बता देती हूँ। शिव शंभू के चिट्ठे, शिव शंभू का चिट्ठा बाल मुकुंद गुप्त का प्रमुख व्यंग्यात्मक निबंध है। इसमें इन्होंने तत्कालीन गवर्नर जनरल पर लिखे तीखा व्यंग किया है। शिव शंभू इस निबंध में काल्पित चरित्र है। इस निबंधों में वे व्यंग विनोद भाव का बड़ी सहजता से प्रयोग करते हैं। शिव शंभू अपने को वायसराय के समक्ष गूँगी प्रजा का एक वकील मानते हैं। गुप्त जी अस्थिरता शब्द को लेकर महावीर प्रसाद द्विवेदी के विरुद्ध लेख भाला प्रकाशित की है। इनकी चार रचनाएँ जिसमें खिलौना, खेल तमाशा, सफुट कविता, बाल मुकुंद गुप्त निबंध निबंधावली है। उसके बाद अगला जो यहाँ पे निबंधकार प्रताप नारायण मिश्र से संबंधित कथन पर विचार करना है, जिसमें सही उत्तर हो जाएगा इसका सी ए सी ई, जिसमें प्रताप नारायण मिश्र को आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी का एडमिन कहा है। निबंध के क्षेत्र में उन्होंने आत्मव्यंजक निबंधों का जन्मदाता माना जाता है। उनके निबंध में संस्कृत उर्दू के शब्द के साथ बैसवाड़े की ग्रामीण कविताओं और शब्दों का भी प्रयोग मिलता है। प्रताप नारायण मिश्र के प्रमुख निबंध है धोखा, दांत, बालक, वृद्ध, आप बात, खुशामद, भो, नारी, मनोयोग, मुच, परीक्षा, समझदार की मौत, घूरे का लता बिने कना तन के दोल बांधे इत्यादि ये सारे हैं। उसके बाद आवारा मसीहा के संदर्भ में विचार करना है, जिसमें सही उत्तर यहाँ पे छाट के बताना है, जिसमें जो आ जाएगा आवारा मसू जो मसीहा है विष्णु प्रभाकर द्वारा रचित प्रसिद्ध बांग्ला लेखक शरद चंद्र चट्टोपाध्याय की जीवनी है। इस जीवनी में गांगुली परिवार के किशोर नव हुल्लोड़ के प्रति लोलुप दृष्टि से देखते थे। बड़ी दीदी कहानी के प्रकाशन के समय सतर शरत चंद्र रंगून में थे। देवदास लिखते समय शरत चंद्र की आयु सत्तर वर्ष की थी। उसके बाद मुर्दैया के संबंध में, मुर्दैया के संबंध में विचार करना है, आपने सही लाइनें बतानी है, क्योंकि इससे संबंधित एनटीए ने गलत बताया था, तो ऑप्शन, तो इसमें जो सही उत्तर हो जाएगा मुर्दैया के संदर्भ में उपयुक्त कथन में एकमात्र कथन डी सही होगा, इसमें ए सी डी है, अतः यह प्रश्न मूल्यांकन से बाहर कर दिया है। तुलसीराम के गांव का नाम धर्मपुर है, जो उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ जिले में स्थित है। तुलसीराम ने अपनी आत्मकथा मुर्दैया और तथा मणिकर्णिका दो भागों में लिखी है। तुलसीराम प्रखता प्रमुखता दलित साहित्यकार है। इन्होंने अपनी आत्मकथा में दलितों के यथार्थ जीवन का चित्रण किया है। उसके बाद अगला जो प्रश्न यहाँ पे बनता है, सूची वन को सूची टू से सुमेलित करना है, जिसमें तत्पुरुष समास जो है वो आ जाएगा इसमें शिवालय, द्वंद्व समास लवकुश आ जाएगा, अव्यय भाव समास यथामति आ जाएगा, बहुव्रीहि समास चक्रपाणि आ जाएगा। तो चक्र ये समास से संबंधित भी प्रश्न बनते हैं, तो इनको समास को भी आपको देखना पड़ेगा। उसके बाद अगला जो यहाँ पे बनता है प्रश्न, संप्रदाय के नाम और उनके प्रवर्तक, तो यहाँ पे मैंने लगा दिया है, देख सकते हैं आप। तो इसमें जो संप्रदाय के नाम है, श्री संप्रदाय रामानुजाचार्य हैं, ब्रह्म संप्रदाय मध्वाचार्य, रुद्र संप्रदाय विष्णु स्वामी, सनकादि संप्रदाय निम्बार्काचार्य। तो मुझे जल्दी जल्दी करवाना पड़ रहा है, सॉरी माफ़ करिएगा, क्योंकि मेरा बच्चा यहाँ पे डिस्टर्ब कर रहा है, बहुत रो रहा है मेरे लिए, मुझे जल्दी से जल्दी करवाना पड़ेगा, तो आप ये कोऑपरेट करिएगा। यहाँ पे मंटो मेरा दुश्मन जो रचना है उन रचनाकार से सम्मिलित करना है, और ये किसकी रचना है, उपेंद्रनाथ अश्क की। ये और वे जैनेन्द्र कुमार की है। जंजीरें और दीवारें रामवृक्ष बेनीपुरी की हैं। प्रेमचंद्र घर में शिवरानी देवी की हैं। उसके बाद ग्रंथों को उनके समय के साथ सम्मिलित करना है, जिसमें जो काव्य प्रकाश ग्रंथ है ये मम्मट का है और ये ग्यारहवीं सदी का है, शताब्दी का। चंद्रलोक जयदेव का है और ये तेरहवीं शताब्दी का है। कुवलयानंद जो है अप्पय दीक्षित का है और ये सत्तारवीं शताब्दी का है। साहित्य दर्पण विश्वनाथ का है और ये चौदहवीं शताब्दी का है। उसके बाद अगला जो यहाँ पे है पुस्तक को आलोचक के साथ सम्मिलित करना है, जिसमें गोस्वामी तुलसीदास जो पुस्तक है रामचंद्र शुक्ल की है, तुलसी काव्य मीमांसा उदय भानु सिंह की है, तुलसी आधुनिक वातायन से ये रमेश कुंतल मेघ की है, लोकवादी तुलसीदास विश्वनाथ त्रिपाठी की है। उसके बाद अगला जो यहाँ पे प्रश्न बनता है, शेखर एक जीवनी खंड एक को उनके शीर्षक के साथ सुमेलित करना है, जो कि इससे संबंधित पहले भी प्रश्न पूछा जा चुका है, तो उनको फिर से आप ध्यान में रखिए। प्रथम खंड जो है वो उषा और ईश्वर का है, द्वितीय खंड बीज और अंकुर का, तृतीय खंड प्रकृति और पुरुष का है, चतुर्थ खंड पुरुष और परिस्थिति का है। उसके बाद अगला जो प्रश्न यहाँ पे बनता है, पात्र को उनकी कहानी के साथ सुमेलित करना है। तो किरण जो है कहानी वो कानों में कंगना कहानी से है और इसके लेखक है राधिका रमन प्रसाद। लक्ष्मा जो है कोसी का घटवार कहानी है और इसके लेखक है शेखर जोशी। अनीता राही की है कहानी, अनीता जो पात्र है राही की है और उसका जो लेखक है राही मासूम रजा है। श्यामनाथ चीफ की दावत कहानी की और उसके जो लेखक है भीष्म साहनी। उसके बाद अगला नाटक और उनके पात्र हैं चंद्रगुप्त जो है इसके जो पात्र हैं ली लीला और इसके जो लेखक है जयशंकर प्रसाद। अंजो दीदी के जो पात्र हैं मुन्नी और उसके लेखक हैं उपेंद्रनाथ अश्क। बकरी जो बकरी और ये किसके पात्र हैं राम के। बकरी नाटक से जो पात्र लिए हैं वो राम है और उसके जो लेखक है राम सर्वेश्वर दयाल सक्सेना है। जयमाला जो है स्कंदगुप्त की है, उसके जो लेखक है जयशंकर प्रसाद है। अगला जो निबंध है उसके संपादक है नीचे लगा दिए हैं, जिसमें चिंतामणि भाग वन आचार्य रामचंद्र शुक्ल का है, चिंतामणि भाग टू आचार्य विश्वनाथ प्रसाद मिश्र का है, चिंतामणि भाग थ्री डॉक्टर राम डॉक्टर नामवर सिंह का है, चिंतामणि भाग फोर ये कुसुम चतुर्वेदी और ओम प्रकाश सिंह का है। उसके बाद नीचे यहाँ पे देवनागरी लिपि के मानवीकरण के प्रयासों को पहले से बाद के क्रम में लगाना है, जिसमें इसका जो सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पे है देवनागरी के मानवीकरण में सर्वप्रथम महादेव गोविंद रानाडे ने सुझाव दिया। महाराष्ट्र साहित्य परिषद पुणे द्वारा लिपि सुधार समिति 1906 ईस्वी में गठन हुआ। काका कालेलकर की अध्यक्षता में गठित सुधार समिति 1935 की ही है। आचार्य नरेंद्र की अध्यक्षता में गठित परिषद उन्नीस सौ सैंतालीस की है। डॉक्टर राधाकृष्ण की अध्यक्षता में गठित परिषद उन्नीस सौ तिरपन की है। तो इसको सीरियल वाइज लगाना है, वो यहाँ पे लगा दिया है, इनको आप ध्यान में रखिएगा। तो आज के वीडियो में हमने 25 प्रश्न किए, कल के वीडियो में हम 25 प्रश्न करेंगे। वीडियो को लेकर आपकी क्या फीडबैक है मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और इसी तरह की आगे सीरीज पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। और अगर आप टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सअप ग्रुप के साथ जुड़ना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इजीली जुड़ सकते हैं। तो आगे हम फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।